हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका फिर से एक और नए वीडियो में। और आज की इस वीडियो में हम B.A. nd Year के समाजशास्त्र का 2nd paper से MCQs question के बारे में डिस्कस करेंगे। आज का ये जो वीडियो होगा ये जातिवाद जो चैप्टर है इस चैप्टर से होगा, ठीक है। तो वीडियो को कंप्लीट देखिएगा, आपको सोल्यूशन भी मैं बताऊंगा। और अगर ये वीडियो आपको पसंद आए तो लाइक करना मत भूलिएगा और चैनल को जरूर से सब्सक्राइब करिएगा ऐसे ही वीडियो पाने के लिए। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट किए वीडियो को हम शुरू करते हैं। तो यहाँ पर जो सबसे पहला क्वेश्चन है, क्वेश्चन कह रहे हैं यहाँ पर प्रजातंत्र मुख्य कितने सिद्धांतों पर आधारित है, ठीक है। जो प्रजातंत्र है, ठीक है, आपको बताना है कि मुख्य वो कितने सिद्धांतों पर आधारित होता है। तो यहाँ पर ऑप्शन बी आपका करेक्ट होगा, तीन मुख्य, ठीक है, मुख्य सिद्धांतों पर आधारित होता है प्रजातंत्र, ठीक है। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। तो नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे कह रहा है, ठीक है, history of caste in India के लेखक कौन है, ठीक है। आपको बताना है जो history of caste in India book है, ठीक है, उसके राइटर कौन है, ठीक है। तो पहला ऑप्शन है केतकर, दूसरा है वो है कूले, तीसरा है वो है सेनाट, डी है वो है इनमें से कोई नहीं। तो यहाँ पर करेक्ट ऑप्शन केतकर होगा, ठीक है। इन्होंने history of caste in India का, ठीक है, यहाँ पर लेखक हैं। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। तो तीसरा क्वेश्चन यहाँ पे कह रहा है सोशल ऑर्गेनाइजेशन के लेखक कौन है, ठीक है। एक बुक है जिसका नाम है सोशल ऑर्गेनाइजेशन, तो आपको बताना है कि इसके लेखक कौन है। तो पहला ऑप्शन है केतकर, दूसरा यहाँ पर सी है वो है सेनाट, बी है वो है चार्ल्स कूले और डी है इनमें से कोई नहीं। तो यहाँ पर करेक्ट ऑप्शन बी होगा क्योंकि चार्ल्स कूले द्वारा ये सोशल ऑर्गेनाइजेशन बुक लिखा गया है, ठीक है। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। तो नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे कह रहा है an introduction to social anthropology के लेखक कौन है, ठीक है। एक बुक है an introduction to social anthropology, इसके लेखक कौन है, ठीक है। तो पहला ऑप्शन है वो है मदान तथा मजूमदार, बी है वो है सेनाट, सी है वो है चार्ल्स कूले और डी है इनमें से कोई नहीं। तो यहाँ पर करेक्ट ऑप्शन होगा ए, मदान एंड मजूमदार, ठीक है। इनके द्वारा an introduction to social anthropology लिखा गया था, ठीक है। तो ऐसे क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं, ठीक है। ये क्वेश्चन आपके लिए इसलिए है ताकि आपको आइडिया लग जाए कि कैसे कैसे क्वेश्चन बन सकते हैं। मैं आपसे यही कहूँगा कि आप बुक पूरा पढ़ के जाएं, ठीक है, क्वेश्चन कहीं से भी बन सकता है, ठीक है। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। तो नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे पांचवा कह रहा है कास्ट क्लास एंड ऑक्यूपेशन के लेखक कौन है, ठीक है। तो ये जो एक और बुक है जिसका नाम है कास्ट क्लास एंड ऑक्यूपेशन, तो आपको बताना है कि इसके लेखक कौन है। पहला ऑप्शन है वह है डॉक्टर घूरिये, बी है वो है मदान तथा मजूमदार, सी है वो है केतकर, डी है वो है सेनाट, ठीक है। तो यहाँ पर ऑप्शन ए आपका करेक्ट होगा, डॉक्टर घूरिये द्वारा ये कास्ट क्लास एंड ऑक्यूपेशन लिखा गया है, ठीक है। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे, ठीक है। तो यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है इनमें से कौन जातिवाद के निवारण के उपाय हैं, ठीक है। जो जातिवाद है, ठीक है, उसके सोल्यूशन इसमें से कौन-कौन है, ठीक है।
पहला है वो है आर्थिक विकास, ठीक है, बी है वो है आपका जातीय संगठनों पर प्रतिबंध, सी है वो है अंतर्जातीय विवाहों का प्रोत्साहन, और डी है इनमें से सभी। तो आपने पढ़ा होगा ये जो तीनों ऑप्शन है ये, ठीक है, ये जातिवाद के निवारण के उपाय हैं, ठीक है। तो इस सिचुएशन में आपका ऑप्शन डी करेक्ट होगा, इनमें से सभी, ठीक है। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे कह रहा है आपको यहाँ पर बताना है कि क्या होगा, ठीक है। फिर यहाँ पर दिया है मैं दिल्ली में आयोजित सेमिनार में सुझाव दिया गया कि जाति शब्द का कम से कम प्रयोग किया जाए, ठीक है। ये भी एक, ठीक है, जातिवाद के निवारण के उपाय हैं, ठीक है, कि कम से कम जाति शब्द का प्रयोग किया जाए, ठीक है। तो यहाँ पर आपको बताना है कि जो दिल्ली में आयोजित सेमिनार था जिसमें ये सुझाव दिया गया था कि जो जाति शब्द है उसके कम से कम प्रयोग किया जाए, ठीक है, इससे जातिवाद जो है ये उसका उपाय था, ठीक है। तो यहाँ पर आपको बताना है कि कब ये सेमिनार में कहा गया था जो ये आयोजित था। पहला ऑप्शन है वो है सितंबर 1955, बी है वो है दिसंबर 1950 और सी है वो है मई 1940 और डी है इनमें से कोई नहीं। तो यहाँ पर करेक्ट ऑप्शन ए होगा सितंबर 1955 में, ठीक है, दिल्ली में आयोजित किया गया था सेमिनार जिसमें यह सुझाव दिया गया था कि जो जाति शब्द है उसका कम से कम प्रयोग किया जाए, ठीक है। तो ऐसे एग्जाम में क्वेश्चन बन सकते हैं, ठीक है। आज आपका एग्जाम है तो मेरे तरफ से आपको बेस्ट ऑफ लक, ठीक है। एग्जाम अच्छा हो, आप बुक को पूरा पढ़ के जाइए, ठीक है। और ये वीडियो को एक लाइक ज़रूर करिएगा क्योंकि इससे काफ़ी मोटिवेशन मिलता है और हमें कमेंट करके कोई भी परेशानी हो तो आप हमें पूछ सकते हैं। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय एंड टेक केयर।